अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम लोग इकाई और पैमाइश का अगला लेक्चर लेकर आए जिसमें हम लोग बा माने आदात को सीखने वाले हैं, जिसको SIGNIFICANT FIGURES बोलते हैं इंग्लिश में। इससे पहले कि हम ये लेक्चर शुरू करें, कुछ एक डाउट्स है हमारे बच्चों के, पहले वो क्लियर कर देंगे। कुछ बच्चे बोल रहे कि सर आप उर्दू मीडियम के साथ साथ इंग्लिश मीडियम, फिर कभी मैथ्स, क्या तो भी कर रहे। तो मैं पहले ही बोला था आप लोगों को कि हमारे जो वीडियोस है, पहले तो ये यूट्यूब चैनल स्पेशली उर्दू मीडियम के बच्चों के लिए बने हुआ है। इसमें हम लोग पूरे उर्दू मीडियम के लिए फ़िज़िक्स के पूरे थर्टी चैप्टर्स नीट और आईआईटी लेवल के एक्सप्लेन करने वाले हैं। वो तो अपनी जगह पे है, ठीक है। कुछ बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे इंग्लिश मीडियम के थोड़े से मुश्किल कॉन्सेप्ट्स आप थोड़ा यूट्यूब वीडियोस पे डालिए, यूट्यूब पे डालिए। तो उसी के लिए हम लोग क्या कर रहे थे, फ्रिक्शन, फ्री बॉडी डायग्राम और आगे भी इंग्लिश मीडियम के जो टफ कॉन्सेप्ट्स है वो हम लोग हमारे चैनल पे एक्सप्लेन करने वाले हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बोला था कि बेसिक मैथमेटिक्स में मैं आपको सिखाऊंगा, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री, कैलकुलस वगैरह आने वाला है। तो ट्रिग्नोमेट्री के तीन वीडियोज़ आ गए हमारे, ठीक है, वो भी उर्दू मीडियम के लिए स्पेशली है। तो अगर आप किसी को नहीं समझ में आ रहा कि कौन सा वीडियो किसके लिए है, तो वो आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जाइए, अपने जो यूट्यूब चैनल पे जहाँ प्लेलिस्ट रहता है, देखो स्टार्टिंग में वीडियोस के बाजू लिखे हुआ रहता प्लेलिस्ट बोल के, उसको क्लिक करिए। उसमें मैं अलग सेपरेट बनाया, उर्दू मीडियम के वीडियोस अलग है, इंग्लिश मीडियम के अलग है, बेसिक मैथमेटिक्स के अलग है। जो आपको देखना है वो देखिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा हर वीडियो जो बच्चा उर्दू बोल सकता है उसके लिए, जिसको उर्दू बोलने आती है, समझ में आती, काफ़ी है उसके लिए, चाहे वो इंग्लिश मीडियम का हो या उर्दू मीडियम का हो। तो बहुत आसान लैंग्वेज में जितना हो सके उतना आसान लैंग्वेज बोलिए या हिंदी लैंग्वेज बोलिए, उसमें अपन एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल आ जाइए भाई साहब, बा माने आदात क्या है, SIGNIFICANT FIGURES क्या है, ठीक है। हम लोग लास्ट क्लास में सहू को देखे थे ना, एरर्स को डिटेल में एक्सप्लेन करा था मैं, मगर क्वेश्चंस नहीं कराया, तो उसके क्वेश्चंस मैं इसके साथ कराने वाला हूँ। बा माने आदात और सहू दोनों के सवालात का वीडियो एक अलग आएगा, ठीक है। तो बा माने आदात क्या है पहले इसके बारे में डिटेल में सुन लीजिए। बच्चों अगर मैं यहाँ पर एक नंबर लिखा तो नंबर क्या है, दो। इसके एक मायने हैं, दो चॉकलेट, दो बिस्किट, कुछ तो भी, कुछ तो मीनिंग आ रहा ना दो का, बिल्कुल आ रहा। अगर मैं इसके सामने एक ज़ीरो लगा दूं तो अभी भी नंबर क्या है, बीस हो गया क्या? नहीं हुआ, अभी भी दो छः। अरे हाँ, तो ज़ीरो लगाने का कुछ फ़ायदा हुआ क्या? कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ। यानी कि ज़ीरो के कुछ मायने हैं क्या? कुछ भी मायने नहीं है। तो बाज़ आदात ऐसे रहते जिनके कोई मायने नहीं रहते, जिनके मायने नहीं रहते उनको बेमायने, बेमायने आदात बोलते अपन लोग, ठीक है। और जिनके कुछ मायने रहते, जैसा दो का कुछ मायने है, जिसके कुछ, कुछ सिग्निफिकेंस है दो के, उसको अपन बोलते बच्चों बा माने आदात, ठीक है, बा माने आदात, ठीक है। अगर मैं इसके बाजू और एक जीरो लगा दूं तो अभी कुछ फ़र्क पड़ता है क्या? अभी भी नहीं पड़ता। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर और एक जीरो लगाए तो वो भी बेमाने छे और ये दो बा माने हैं, ठीक है, अच्छी बात है सर। अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखा अशारिया दो, और यहाँ पर लिखा ज़ीरो। आपको मालूम बच्चों कि इस ज़ीरो के भी कुछ सिग्निफिकेंस नहीं है, इसके भी ज़ीरो के भी कोई मायने नहीं है। क्या बात करें सर, इसके मायने है? अरे क्या मायने है कि बाजू का अशारिया है बोल के। अरे उसको मायने नहीं बोलते बेटा, ये तो खाली बता रहा है नहीं। अगर मैं इसको ऐसा भी लिखूँ ना अशारिया तीन बोल के तो भी चलता। अशारिया तीन का मतलब क्या है? जीरो अशारिया तीन बोले ऐसा कि सामने कुछ भी नहीं है, अशारिया तीन बोलते भी काफ़ी है। तो अपन जीरो लिखते इसलिए कि भाई ज़रा देख के रहो, सामने एक अशारिया है बोले ऐसा, इसलिए अपन ये जीरो डालते, वरना इस जीरो के भी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, इस जीरो के भी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ टू पॉइंट थ्री, समझ में आता अच्छा दो अशारिया तीन है। अगर मैं लिखूँ यहाँ पर खाली पॉइंट फाइव, तो समझ में यहाँ पर क्या है, कुछ भी नहीं रहता तो क्या रहता, जीरो रहता, ठीक है। तो इसका मतलब ये पॉइंट फाइव ही बोले ऐसा, पॉइंट फाइव बोलते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश में अच्छा बोलते हैं देखो, अपन उर्दू में बोलना तो पूरा बोलते हैं जीरो अशारिया पाँच, है ना। इंग्लिश में ऐसा नहीं, अपन इंग्लिश में ज़्यादातर ये वर्ड यूज़ नहीं करते जीरो पॉइंट फाइव बोल के, डायरेक्ट बोल देते अपन लोग, क्या बोलते अपन डायरेक्ट पॉइंट फाइव बोल देते, अशारिया पाँच काफ़ी, इतना बोले तो भी काफ़ी है। ये जीरो को आप नहीं भी बोलोगे तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, कुछ आदाद ऐसे रहते जो बामाने रहते और कुछ आदाद ऐसे रहते जो बेमायने रहते। तो हमारा स्पेशल फोकस रहेगा उनके ऊपर जिनके कुछ सिग्निफिकेंस है, जिनके कुछ मायने हैं, ठीक है। अभी ना आपके स्क्रीन के ऊपर रूल्स आ रहे होंगे उर्दू में लिखे हुए, उन रूल्स को अच्छे से देखिए, फिर मैं आपको वो रूल्स एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। शुरुआत के दो रूल्स देखिए। पहला रूल क्या है बच्चों, सभी गैर सिफर हिंदसे बामाने हैं, यानी कि अगर जितने भी हम लोग ज़ीरो को छोड़ के नंबर लिखते, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इन सब के कुछ ना कुछ मायने रहते, ठीक है। तो ये सबके सब बामाने हैं, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए, ठीक है। हर हर एक नंबर के कुछ ना कुछ मायने हैं, चार के कुछ मायने हैं, पाँच के कुछ मायने हैं, इन सब के कुछ ना कुछ मायने हैं, ठीक है। दूसरा रूल क्या है बच्चों, किसी दो गैर सिफर हिंसों के दरमियान सभी सिफर बामाने हिंसे होते हैं। मतलब क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, अगर मैं ऐसे लिखूं दो ज़ीरो तीन, तो दो गैर सिफर हिंदसों के दरमियान सभी, यहाँ पर तो एक ही है, सभी सिफर बामाने हिंसे होते हैं। तो अब यहाँ पर जो अपन जीरो लिख रहे हैं ना बच्चों, इसके मायने हैं। देखो ये पूरा टॉपिक ना हम लोग सिर्फ जीरो से डील करेंगे, दूसरे डिजिट तो पूरे के पूरे बामाने हैं। अब अपने को पहचानना किसको है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जीरो को पहचानना है कि उसके मायने है कि नहीं है। इस वाले केस में उसके मायने हैं, क्यों? क्योंकि आप ऐसा पढ़ते थे होंगे, कैसा पढ़ते थे होंगे, इसको बोलते हैं इंग्लिश में वंस टेंस हंड्रेड्स बोल के, है ना, है ना, इकाई दहाई सैकड़ा, यानी कि दहाई के मुकाम पे कितना है, ज़ीरो है, यानी कि दहाई वाला हिस्सा क्या है, ज़ीरो है बोले ऐसा। तो इसका मतलब दो सैकड़े पे है ये, मतलब दो सौ बोले ऐसा, है ना, और दहाई मुकाम वाला ज़ीरो है, तो दो सौ डायरेक्ट क्या बोलते अपन, दो सौ तीन बोल देते अपन इसको, है ना, दो सौ तीन बोल देते। अगर दहाई वाला कोई होता तो अपन मान लो पर एक होता तो दो सौ दस बोलते थे, तो दहाई पे कोई है ना, एक रहा तो बोलते थे अपन, यहाँ पर तो नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इसका मीनिंग ये है, ये ज़ीरो का यहाँ पर इसके मायने ये है कि इस मुकाम पे, इस मुकाम पे, किस मुकाम पे, सैकड़े के मुकाम सॉरी दहाई के मुकाम पे टेंस की पोजीशन पे ज़ीरो है। टेंस की पोजीशन पे कुछ भी नहीं है। इसका मतलब ये है तो इस ज़ीरो के कुछ मायने हैं। अगर मान लो मैं ऐसा लिखा, चार ज़ीरो ज़ीरो पाँच तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये सैकड़ा का मुकाम और दहाई का मुकाम दोनों भी क्या है? ज़ीरो है। हंड्रेड्स का पोजीशन और टेंस का पोजीशन दोनों भी क्या है? ज़ीरो है। तो इसके कुछ मायने निकल रहे बच्चों, ठीक है। और इन्हें क्या बोल रहा? जी हिंद से बामाने होते हैं, चाहे अशारिया नुक्ता का कोई भी मुकाम हो। अगर मान लो मैं ऐसा लिखा एग्जाम्पल ठीक है, एक एग्जाम्पल मैं आपको ऐसा दे रहा हूँ, कैसा दे रहा हूँ कि zero point four zero zero five zero six. तो वैसे तो नंबर पूरे के पूरे बामाने हैं तो यहाँ पर तीन तीन तो आज़ाद बामाने हैं। ये जो दो ज़ीरो है, वो चार और पाँच के बीच में है। दो गैर सीफर हिंदसों के बीच में ये दो ज़ीरो से, यानी कि ये दोनों भी बामाने हैं। ये वाला ज़ीरो भी इन दो गैर सीफर हिंदसों के बीच में है तो इन्हें भी बामाने हैं। तो उन्हें वही बोल रहा है, क्या बोल रहा, चाहे अशारिया नुक्ते का कोई भी मुकाम हो। और क्या बोल रहा, चाहे अशारिया नुक्ता हो या ना हो, जैसे यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है तो रहने दो, नक्को रहने दो, भाड़ में क्या सब। अपन क्या देखना, अपन ये देखना कि क्या हमारा ज़ीरो दो गैर सीफरी हिंदसों के बीच में है, अगर है तो वो बामाने है, अगर वो है तो वो क्या है बच्चों, बामाने है। अगला रूल देखिए, तीसरा रूल, ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता ना हो, ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता ना हो। मिसाल के तौर पे, मिसाल के तौर पे चार ज़ीरो ज़ीरो तीन, एक ऐसा अदद है जिसमें अशारिया नुक्ता नहीं है, उसमें उन्हें बोल रहा ख़त्मी ज़ीरो, ख़त्मी सिफर। ख़त्मी सिफर को बच्चों इंग्लिश में अपन लोग बोलते हैं मालूम, जो ख़त्मी सिफर बोलते हैं लास्ट में जो आते हैं ना उनको बोलते हैं अपन लोग, और उसी को अपन इंग्लिश में बोलते हैं ट्रेलिंग। क्या बोलते हैं बच्चों? ट्रेलिंग जीरोस बोलते हैं अपन, ट्रेलिंग जीरोस मतलब वो जीरोस जो आखिरी में है, ठीक है। तो अब जैसा मिसाल के तौर पे यहाँ पर जा रहा हूँ मैं, ये दो तीन जीरोस, ठीक है। अब इसमें पूछता आपने कितने बामाने आदाद है, चार एक नंबर है तो बामाने पक्का है, तीन एक नंबर है एक बामाने पक्का है, तो ये दो बामाने हो गए। और ये दो जीरोस दो गैर सीफर हिंसों के दरमियान है, तो ये दो जीरोस भी बामाने हैं, यानी कि चार तो पक्का बामाने आदाद है, मतलब एक दो तीन चार, चार लोग तो पक्का बामाने हैं। बाकी के जो तीन जीरोस है इनके कोई मायने नहीं है माँ। क्यों? क्योंकि क्या बोल रहा है, ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता ना हो, ये एक ऐसा अदद है जिसमें अशारिया नुक्ता नहीं है। ऐसे ऐसे केस में ख़त्मी सिफर बामाने नहीं होते। सिर्फ रूल सिखा देना मकसद नहीं है ना अपना, तो थोड़ा डिटेल में जाएंगे बोल रहा हूँ, ठीक है। ज़रा सुनिए इसको। मिसाल के तौर पे अगर मैं यहाँ पर लिखूँ दो, ठीक है, और मैं ये बोल दूँ कि ये जो दो है ना ये सैकड़े के मुकाम पे है। आप मुझे पूछोगे दहाई के मुकाम पे क्या है और इकाई के मुकाम पे क्या है, मैं बोला कुछ भी नहीं है, बोल के कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं है बोल तो इसका मतलब ये है कि डायरेक्ट क्या है, ये दो सौ है बोले ऐसा, समझ गए ना आप। कुछ भी नहीं है बोल तो क्या मतलब दो सौ छः बोले ऐसा। मैं बोला यहाँ पर एक है पाँच है, तो आप मुझे पूछते सर ये एक कहाँ पर है और पाँच कहाँ पर है? मैं बोलता हूँ बेटा ये एक जो है ना, ये एक कहाँ पर है? सैकड़े के मुकाम पे है और ये पाँच दहाई के मुकाम पे है। आप पूछ रहे इकाई के मुकाम पे क्या है? मैं बोला बच्चा कुछ भी नहीं है इकाई के मुकाम पे। तो आप क्या बोल देते हैं? अच्छा इकाई के मुकाम पे कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ये 150 है है ना? एक सैकड़े के मुकाम पे था ना, तो 150 है बोला ऐसा। तो ये जो अपन पीछे के जीरोस लिखते हैं ना बच्चों, ये पीछे के जीरो सिर्फ अपन इसलिए लिखते ताकि हमको पता चले, ताकि हमको पता चले कि ये जो अदद है वो किस मुकाम पे है, इन्हें दहाई पे है, इन्हें सैकड़े पे है, इन्हें किधर है वो मालूम होता अपने को। सारे तो ये दो जीरो थे नहीं, उन भी बोझ कर रहे थे, नहीं ये लोग सिर्फ इतना ही काम नहीं कर रहे थे कि ये चार कहाँ पर है बोल के, ये लोग एक और काम ये कर रहे थे कि इन्हें बोल रहा था अगर मैं ऐसा लिखूं चार जीरो जीरो तीन बोल के, तो ये जीरो, ये वाला जीरो, ये वाला जीरो, ये भी बोल रहा कि सैकड़े का मुकाम जीरो है बोल के, कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूँ, सैकड़े का मुकाम क्या है बोल के, जीरो है बोल के। क्या ऐसा कॉन्फिडेंस यहां पर दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा। तो ये जीरो अपन जो लिखे ये इसीलिए लिख रहे ताकि हम बता सके कि ये दो का मुकाम क्या है बोल के। तो सिर्फ मुकाम को बताने के लिए हम लोग ये ट्रेलिंग जीरोस को लगाते। अगर मैं ऐसा लिख दूं चार, फिर यहां पर एक जीरो, यहां पर एक जीरो, यहाँ सॉरी यहां पर एक डैश, यहां पर एक डैश, यहां पर एक डैश, तो आप क्या मतलब यहाँ पर, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ भी कुछ भी नहीं है, यहाँ भी कुछ भी नहीं है, और ये चार कहाँ पर है? हज़ार के मुकाम पे है, तो इसका मतलब ये कितना हो गया? चार हज़ार। वंस नहीं है, टेंस नहीं है, हंड्रेड्स नहीं है, थाउजेंड्स पे है चार, तो इसका मतलब ये क्या हो गया? चार हज़ार, डायरेक्ट बोल सकते हैं आप, समझ में आ रहा? तो मुझे यहाँ पर कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, मगर इन जनरल अपन क्या करते हैं मालूम, अब हर जगह डैश डालना अच्छा नहीं तो अपन क्या डालते, जीरो डाल देते बोलना, क्या डाल देते बोलना, जीरो डाल देते। बच्चों इस इन जीरोस का कोई मतलब ही नहीं है, इन जीरोस का कोई मतलब ही नहीं है, खाली इसको लिख हम लोग ये, ये इसलिए डालते ताकि बता सके कि ये वाला गैर सिफरी हिंदसा किस मुकाम पे है बोल के। इसीलिए इन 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 ऐसे ऐसे आदाद जिसके अंदर अशारिया नहीं है उसमें ये ख़त्मी सिफर बामाने नहीं होते, ख़त्मी सिफर बामाने नहीं होते। होपफुली आपको समझ में आया होगा। अगर किसी को मुश्किल हो रही कमेंट करिए, मैं इसको इंशाल्लाह और थोड़ा सा एलाबरेट करके एक्सप्लेन कर दूँ बाद में। बड़ा इंपॉर्टेंट है देखिए, ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता हो, ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता हो, मिसाल के तौर पे ज़ीरो अशारिया एक पाँच ज़ीरो ज़ीरो, ये एक ऐसा अदद है जिसके अंदर अशारिया नुक्ता है, तो ऐसे केस में ख़त्मी सिफर बामाने होते हैं। अगर अशारिया नुक्ता नहीं है तो बामाने नहीं है, और अगर अशारिया नुक्ता है तो ये जो ख़त्मी सिफर है वो भी बामाने है। वो इसलिए क्योंकि ज़रा देखिए इधर, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक, ज़ीरो पॉइंट वन, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये एक नंबर है और कुछ भी मतलब नहीं, क्या मतलब रहता है इसका, ठीक है। इसके बाजू मैं ज़ीरो नहीं डाल सकता हूँ, अकॉर्डिंग टू मैथमेटिक्स मैं इसके बाजू ज़ीरो नहीं डाल सकता हूँ, ठीक है। हमारे पास जगहों पर ऐसा बोला जाता है कि आप जितने चाहे उतने ज़ीरो डाल सकते हैं, नहीं, नहीं डाल सकते आप। आप एक्सपेरिमेंट करो, एक्सपेरिमेंट करने के बाद अगर आप श्योर हो आप कॉन्फिडेंट हो, आपको पक्का भरोसा है कि ज़ीरो अशारिया एक ही छः उसके बाजू कुछ भी नहीं है, आप एक्सपेरिमेंट करके मालूम करें तो ज़ीरो डालो। अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो तो उसका मतलब ये है कि आपको ज़ीरो भी नहीं डालना चाहिए। अगर आप डालते हो तो आपका जवाब ही गलत है। तो जो ये ट्रेलिंग ज़ीरो रहता ना बच्चों, ट्रेलिंग ज़ीरो का मतलब है क्या? मतलब है, इसका मतलब ये है कि मैं मालूम करा और ये मुकाम पे ज़ीरो आना, मैं मालूम करा और इस मुकाम पे क्या आना बच्चों, ज़ीरो आना। जैसा मिसाल के तौर पे एक और मिसाल, एक और बताता हूँ मैं आपको। जैसे यहाँ पर लिखा मैं ज़ीरो अशारिया एक पाँच ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो अशारिया एक पाँच के बाजू में जो दो ज़ीरो डाला, ये दो ज़ीरो में कब डाला होगा? जब मैं एक्सपेरिमेंट करके श्योर हुआ तभी डाला होगा। तो इसका मतलब ये है कि जो भी मुकाम है इस मुकाम पे, इस मुकाम पे ज़ीरो चाहना और इसके कुछ मायने निकल रहे। तो इसका मतलब क्या बोल रहा हूँ मैं, यही बोल रहा हूँ कि ऐसा अदद जिसमें अशारिया नुक्ता हो, जिसमें अशारिया नुक्ता हो, उसमें ख़त्मी सिफर क्या होते बच्चों, बामाने होते। शायद हो सकता है आपको थोड़ा सा गड़बड़ दिख रहा होगा लास्ट के दो रूल्स में, मज़ा नहीं आ रहा होगा। तो मैं आपको ना एक और तरीके से इसको एक्सप्लेन करता हूँ, वो वाला देखिए। और उससे पहले आप लोग यहाँ पर नंबर चार बनाइए, क्योंकि चौथा रूल था, तीसरा रूल नहीं था ये, ठीक है। शुरुआत के दो रूल अच्छे दिखे होंगे, आखिरी के दो रूल थोड़े मुश्किल दिखे होंगे, उनके लिए ये वाला अच्छा तरीका है। देखिए आखिरी के जो दो रूल है उनको और अच्छे से समझने के लिए क्या है, इकाइयों को बदलने से कभी भी बामाने आदाद की तादाद नहीं बदलती, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोलते मालूम बच्चों, इंग्लिश में बोलते हैं अगर आप कंफ्यूज हो तो आप क्या करो, यूनिटरी कन्वर्जन करो। क्या करो, यूनिटरी कन्वर्जन। कैसा करते ज़रा देखिए, मैं मिसाल देता हूँ आपको। मिसाल के तौर पे यहाँ पर मैं क्या लिखा, एक, ठीक है, एक के बाजू लिखा एक ज़ीरो दो ज़ीरो तीन ज़ीरो। क्या यहाँ पर अशारिया है? नहीं है। तो अगर अशारिया नहीं है तो ख़त्मी सिफर के कोई मायने नहीं रहते, यानी कि इसमें कितने बामाने आदाद है, इसमें कितने बामाने आदाद है, आपको देख के दिख रहा है कि इसमें एक ही बामाने आदाद है। मान लो कि ये हज़ार ग्राम है, मैं इसकी यूनिट को कन्वर्ट करूँ, ग्राम को किलोग्राम बना रहा हूँ, तो हज़ार ग्राम कितने किलो होता बच्चों, एक किलो होता। हज़ार ग्राम कितने होता, एक किलो होता। तो इसमें कितने बामाने आदाद है, इसमें भी एक ही है, यानी कि यहाँ पर क्या है भाई साहब, बामाने आदाद, इसमें भी कितने बच्चों, एक ही है। तो आपके यूनिट को कन्वर्ट करने से बामाने आदाद की तादाद बदली क्या? नहीं बदली, ठीक है। तो नहीं बदली बोलते आप सही बोल रहे हैं। अगर आप यहाँ पर चार बोल देते इसको, एक दो तीन चार बोल देते, और अगर आप इसको कन्वर्ट करते तो यहाँ पर तो एक ही चाहता, क्योंकि तीन जीरो की तो कुर्बानी हो गई है ना, एक ही चाहता यहाँ पर। तो यहाँ पर रहते चार बामाने आदाद और यहाँ पर रहता एक बामाने आदाद, यानी कि इकाइयों को बदलने से आपके बामाने आदाद की तादाद भी बदल जाती, जो कि हमारे उसूल के हिसाब से गलत है। इकाइयों को बदलने के बावजूद भी आपके बामाने आदाद की तादाद नहीं बदलनी चाहिए, ठीक है। तो ये आप लोगों को मैं हल्का सा एक्सप्लेन करा था बच्चों।
पांच रूल के ज़रिए मैं आपको ना एक एक रिवीजन देता हूँ, ठीक है, रिवीजन टाइप का बता देता हूँ। दिल तो मेरा बोल रहा है कि और थोड़े से आपको एग्जाम्पल दे के एक्सप्लेन करूँ, मगर क्योंकि आप देख रहे होंगे कि वीडियो भाग रहा ही भाग रहा, तो ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाना चाह रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा छोटे छोटे एग्जाम्पल्स दिया, ठीक है। मिसाल के तौर पे यहाँ पर ज़रा देखिए बच्चों, पहले मैं बोला था कि हर हर एक नंबर दो तीन चार पाँच जो भी नंबर रहते वो पूरे के पूरे सिग्निफिकेंट रहते। फिर मैं एक रूल बोला कि zero point four double zero five अगर ऐसा आप लिखोगे तो ये जो दो सीफर, जो दो गैर सीफरी हिंसों के दरमियान है, वो दो सीफर भी क्या है, बामाने है बोल के बोला था मैं। फिर उसके बाद बोला था मैं कि तीसरा रूल अगर मैं यहाँ पर लिखा तीन हज़ार बोल के, ठीक है, तो ये जो ट्रेलिंग जीरोज़ रहते, ये जो ख़त्मी सिफर रहते, वो अगर अशारिया नहीं है तो वो ख़त्मी सिफर भी बामाने नहीं रहते। एक नंबर है zero point two five double zero, इसमें कितने बामाने आदाद है, चार बामाने आदाद है। क्यों? क्योंकि इसमें ख़त्मी सिफर भी, इसमें ख़त्मी सिफर भी क्या रहते बच्चों, इसमें ख़त्मी सिफर भी बामाने रहते, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अशारिया है। तो ये चार बातों को जहन में रखिए, क्योंकि ये बामाने आदाद को पहचानने में बड़े इंपॉर्टेंट है। नीट के 2020 के एग्ज़ाम में भी इसका सवाल आया था और आईआईटी में 2011 में या 12 में भी बामाने आदाद के ऊपर सवाल आके गया सो है, ठीक है। अभी ना बामाने आदाद के साथ ऑपरेशंस को देखिए आप, ऑपरेशन मतलब बामाने आदाद के साथ हम मैथमेटिकली ऑपरेशंस कैसा करते हैं, ज़रा उसको देखिए। बामाने के हिसाबी अमल को समझने से पहले आपको गैर यकीनी हिंद हिंसों की करीबी कदर लेना आना चाहिए, यानी कि rounding off rounding off certain uncertain digits आपको करना है, ठीक है। ये क्या रहता, अपन जनरल लाइफ में अपन इसको बहुत इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे आप कोई एक दुकान पे गए, ठीक है, और दुकान पे गए, वहाँ पर बिल हुआ कितना हो गया, अट्ठानवे रुपये हुआ, कितना हो गया, अट्ठानवे रुपये हुआ। आप क्या बोलते हैं, अरे क्या अट्ठानवे रुपये लेते हैं साहब, ठीक है, आप क्या याद करते हैं, लो सौ रुपये ले लो बोल के बोलते हैं अपन, है ना। और मान लो कि आप दुकान पे गए, अगली बार आपको बिल हुआ कुछ तो भी कितने रुपये हुआ, मान लीजिए इकतीस रुपये हुआ, आप क्या बोलते हैं, अरे क्या इकतीस रुपये लेते हैं साहब, तीस रुपये लो ना बोल के बोलते अपन। अपने को राउंडिंग ऑफ फिगर करने आता। राउंडिंग ऑफ का मतलब क्या रहता मालूम आपको, जिसको आप निकालना चाह रहे हो, जैसा यहाँ पर ये इकतीस के एक को आप हटाना चाह रहे हो, उसको क्या करना अपन राउंड करना और ऑफ कर देना। ऑफ कर देना मतलब हटा देना। उसकी जगह पे क्या आ गया, थ्री और जीरो आ गया, खत्म। वो नंबर क्या हो गया, राउंड भी हो गया और ऑफ भी हो गया, खत्म। राउंड ऑफ मतलब उसको जीरो बना देना, शॉर्ट एंड स्वीट याद रखो आप, राउंड बना देना उसको, ऐसा कुछ तो याद रख लो। तो इस नंबर को अपन क्या करें, राउंड ऑफ कर दिए, ठीक है। तो ये जो राउंड ऑफ करने के कुछ उसूल बने हुए हैं वो अपन देखेंगे। ये तो अपन जनरल लाइफ में यूज़ करते और उसूल से जो आंसर आते हैं ना, आप देखोगे कि वो आंसर वैसे ही रहते जैसे अपन जनरल लाइफ में लेकर आते। मिसाल के तौर पे, मिसाल के तौर पे देखिए पहला वाला, ठीक है, मिसाल के तौर पे पहला वाला, आपके पास एक नंबर है, नंबर क्या है, आपके पास एक नंबर है पाँच सौ अड़तालीस।
ठीक है। आप चाह रहे हो कितने हिंसे? सिर्फ़ दो हिंसे चाह रहे हो। यानी कि आप आठ को हटाना चाह रहे हो। आठ को हटाना चाह रहे हो। तो बच्चों मेरी बात सुनो, जिस नंबर को आप हटाना चाह रहे हो, अगर वो पाँच से बड़ा है, जैसा कि आठ दिख रहा हमको, आठ पाँच से बड़ा है, अगर अगर जिस नंबर को हम हटाना चाह रहे हैं, अगर वो पाँच से बड़ा है, ठीक है, अगर अगर राउंडिंग ऑफ़ डिजिट यानी कि गैर यकीनी हिंसा जिसको अपन हटाना चाह रहे अगर गैर यकीनी हिंदसा, अगर गैर यकीनी हिंसा पाँच से बड़ा है, पाँच से क्या है बच्चों? बड़ा है तो क्या करना है पाँच से बड़ा है तो? पाँच से बड़ा है तो क्या करना मालूम बच्चों अपन लोग? अपन पिछले हिंदसे में मतलब उससे पहले आने वाले हिंसे में, पिछले हिंदसे में, पिछले हिंदसे में एक जमा कर देना, पिछले हिंदसे में एक का इजाफा किया जाएगा, एक का इजाफा किया जाएगा, ठीक है। तो एक का इजाफा हम लोग करें बच्चों तो कितना हो जा रहा है यहाँ पर? एक, ये पाँच हो गया, आठ को अपन हटाए, आठ पाँच से बड़ा है, आठ पाँच से बड़ा है तो इसके पिछले हिस्से में अपन एक का इजाफा कर देंगे, यानी कि ये हो गया पाँच सौ पचास। वही होता ना बच्चों, पाँच सौ अड़तालीस रुपये बिल हुआ तो आप कितने देते? पाँच सौ पचास। सर नहीं समझ में एक और मिसाल दीजिए, ठीक है, और एक मिसाल देता हूँ बच्चों में, दूसरी मिसाल, ठीक है। दूसरी मिसाल क्या दे रहा हूँ मैं आपको? दूसरी मिसाल दे रहा हूँ मैं, नंबर है दो तीन चार नौ, यानी कि बिल हुआ दो हज़ार तीन सौ उनचास रुपये। हम आपको बोले कि भाई इसको राउंड ऑफ करो। कितने राउंड ऑफ करना? पहले बोले उन्होंने हमको तीन हिंदुसों तक राउंड ऑफ करो, यानी कि आपको बोल रहा हूँ नौ को निकाल दो, तीन हिंसे चाहिए, नौ नहीं चाहिए। नौ पाँच से बड़ा है? हाँ बड़ा है, यानी कि इस नंबर में क्या करना पड़ेगा? एक ऐड करना पड़ेगा, एक एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो दो तीन यहाँ पर क्या आ जाता है बच्चों? पाँच ज़ीरो, है ना। अपन नौ को क्या करें? राउंड कर दिए, राउंड ऑफ कर दिए। और नौ को राउंड ऑफ करते खुद में अपन पिछले हिस्से में एक इसलिए जमा करें क्योंकि नौ पाँच से बड़ा था, ठीक है। होपफुली आपको ये पहला रूल समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल है, ठीक है। दूसरे रूल को देखिए, दूसरा रूल क्या है मालूम बच्चों? दूसरा रूल ये है कि अगर गैर यकीनी हिंसा पाँच से छोटा है, पाँच से क्या है बच्चों? छोटा है, ठीक है, पाँच से क्या है? छोटा है, तो क्या करना पड़ेगा? पिछले हिंदसे में, पिछले हिंदसे में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी, पिछले हिंसे में कोई तब्दीली, कोई तब्दीली नहीं की जाएगी, कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। जैसा मिसाल के तौर पे अगर मैं यहाँ पर एक नंबर लिया, ठीक है, नंबर क्या है? पाँच सौ तिरालीस, ठीक है, उन्हें मुझे बोला उस तीन को हटा दो, तो ये तीन पाँच से बड़ा है या छोटा है? पाँच से छोटा है। तो अगर पाँच से छोटा है तो हम कोई तब्दीली नहीं करेंगे, तो ये पिछला वाला हिस्सा जैसा है वैसे ही रखेंगे, यानी कि चार जैसा है वैसे ही रहेगा। और ये तो राउंड ऑफ हो गया बच्चों, तो पाँच सौ चालीस। और देख के दिख रहा है अभी अपने को कि पाँच सौ तिरालीस के करीब वाला बंदा कौन है? पाँच सौ चालीस है ना। सर और एक मिसाल दो, ठीक है, और एक एग्जाम्पल ले लो बच्चों, और एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, क्या दे रहा हूँ? और एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ आपको वन फोर नाइन थ्री।
एक हज़ार चार सौ तिरानवे। और मेरे को बोले कि तीन को हटा दो, तीन को राउंड ऑफ करो, तो तीन पाँच से बड़ा है कि छोटा है? पाँच से छोटा है। अगर पाँच से छोटा है तो ये वाला नंबर जैसा है वैसे ही रहेगा, यानी कि ये नौ जैसा है वैसे ही रहेगा। और देख के भी दिख रहा बच्चों, एक हज़ार चार सौ तिरानवे किसके ज़्यादा करीब है? एक हज़ार चार सौ नब्बे के ज़्यादा करीब है, ठीक है। तो पाँच से छोटा रहा तो क्या होता समझ में आ गया, पाँच से बड़ा रहा तो क्या रहता समझ में आ गया। बच्चों अगर पाँच ही हो तो ठीक, अगर गैर यकीनी हिंसा पाँच है, ठीक है, कौन है भाई साहब? अगर गैर यकीनी हिंदसा पाँच है, जिसको हम हटाना चाह रहे हैं, जिसको हम राउंड ऑफ करना चाह रहे हैं, वो खुद पाँच है। अगर राउंडिंग ऑफ डिजिट खुद पाँच है, ठीक है, गैर यकीनी हिंदसा किसके मसावी है बच्चों? पाँच के बराबर है, पाँच के बराबर है। अच्छी बात है सर। तो क्या होता अगर ऐसा है तो अपन पिछले हिंदसे को देखेंगे, ठीक है। तो पिछला हिंसा अपन देखने वाले बच्चों, पिछला हिंदसा अपन देखेंगे। अगर पिछला हिंसा जुफ्त है, क्या है बच्चों? पिछला हिंसा जुफ्त है, जिसको इंग्लिश अपन क्या बोलते हैं बच्चों? इवन बोलते हैं। अगर पिछला हिंसा जुफ्त है, ठीक है, तो उसमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी, कोई तब्दीली नहीं होगी, बराबर। हाँ, और अगर पिछला हिंदसा ताक है, ताक है यानी कि ऑड है, ऑड है, ठीक है, तो उसमें एक का इजाफा किया जाएगा, एक का इजाफा किया जाएगा। सर ऐसा क्यों, ज़रा मिसाल से भी समझाओ। मिसाल से देखो बच्चों, मान लो नंबर है हमारे पास दो तीन पाँच, ठीक है, और एक नंबर है दो चार पाँच, ठीक है। अब इसको अपने को राउंड ऑफ करने का है। यहाँ पर क्या है बच्चों, पाँच निकालना किसको है, पाँच कुछ निकालना है, दो हिंसे चाहिए, तीन नहीं चाहिए, तो दो चाहिए मतलब पाँच को हटाना पड़ेगा। अब पाँच को हटाना है तो अपन अगर दो रूल लगाए तो नहीं लगते, क्योंकि उसमें क्या है, जिसको हटा रहे उन्हें या तो पाँच से बड़ा रहना या तो पाँच से छोटा रहना। यहाँ पर तो उन्हें खुद पाँच ही थे, तो अपन क्या करना, इस वाले हिस्से को देखना, पिछले वाले हिस्से को। तो पिछला हिंसा कैसा है, पिछला हिस्सा तीन यानी कि ताक है, अगर ताक है तो उसमें एक जमा कर दो तो ये कितना हो जाता है बच्चों, तीन जाके चार हो जाता। इन्हें तो राउंड ऑफ हो गया बच्चों, पाँच को तो अपन राउंड ऑफ करना चाह रहे थे ना, वो तो हो गया राउंड ऑफ। और यहाँ पर पाँच को राउंड ऑफ करना चाह रहे, राउंड ऑफ हो जाता। और उसे पिछले वाले हिस्से को देखिए, उन्हें क्या है, उन्हें जुफ्त है, इवन है, तो इवन रहा तो कोई तब्दीली नहीं होती, मतलब 240 का 240 ही रहता। अपन ऐसा कहीं को करते, वो भी सुन लो, क्यों हम लोग ताक रहा तो एक जमा कर देते और जुफ्त रहा तो जमा नहीं करते। देखो बच्चों, 235 240 के भी करीब है और 235 230 के भी करीब है। अगर अपन इसको छोड़ दिए वैसे ही तो इन्हें कितना बन जाता, 230 बन जाता। तो 230 रहने दो या 240 रहने दो, दोनों के दोनों 235 से उतना ही दूर है, दोनों में भी पाँच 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 का फ़र्क है, है ना बच्चों। मगर अपन 240 इसलिए लेते क्योंकि अपन जब कैलकुलेशन करते ना बच्चों, जब अपन हिसाबी अमल करते ना, अपन कोशिश करते कि हमारा हिसाबी अमल आसान से आसान हो।
उस आसान से आसान होने के लिए अपन कोशिश करते हैं कि हर अदद जुफ्त हो, इवन हो। तो इवन रखने के लिए अपन क्या करते, ये ताक है ना बच्चों 230 लिखे तो अब तुम बोलेंगे सर 230 तो आ, एक जुफ्त अदद है। मैं मानता हूँ मैं, मगर उसमें जो तीन है ना, मेरे को तीन से प्रॉब्लम है, ठीक है। तो वो तीन को हटाने के लिए, जो ताक अदद है उसको हटाने के लिए मैं उसमें एक उसमें एक जमा कर रहा हूँ। तो 230 से अच्छा है मुझे 240 लेना। और यहाँ पर अगर मैं इसको पाँच बना दूँगा, एक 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 का इजाफा कर दूँगा, वो तो बेकार बात हो जाती है ना, एक का इजाफा करूँगा तो, क्योंकि उन्हें फिर ऑड हो जाता। अपन बोले इवन रहना, तो इवन रहना यानी कि जुफ्त रहना मतलब इसमें कुछ तब्दीली मत करो, जैसा है वैसे ही रख दो, यानी कि 240 रखो, अच्छा रहता। इसीलिए अपन क्या करते, ताक या जुफ्त को देखते, अगर ताक है तो उसको जुफ्त बना देते, कैसा बनाते, उसमें एक जमा कर देते अपन। और जुफ्त है वो तो पहले से जुफ्त है, उसको क्या करेंगे, इसलिए उसको जैसा है वैसे ही छोड़ देते अपन लोग। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, एक ऐसा रूल है जो बहुत कम बच्चों को मालूम है और बहुत कम लोग जो है इसको नोटिस करते हैं। क्या है मालूम आपको? अगर मान लो एक नंबर है, कैसा है, दो तीन पाँच दो, दो हज़ार तीन सौ बावन। इसमें हम आपको बोला कि उसको खाली दो हिंसे चाहिए, इन दोनों को हटाना है। सर पाँच को हटाना है, हाँ पाँच को राउंड ऑफ करना है। तो पाँच को राउंड ऑफ करना है सर, तो देखना अपन कि इन्हें ताक है कि जुफ्त है, और अगर ताक है तो एक जमा कर देना। आप जो बात बोल रहे हो वो सही है, ताक है तो एक जमा कर देना, ठीक है। अगर मान लो ऐसा होता दो चार पाँच दो, तब आप क्या करते? तभी भी आप ये बोलते क्या कि सर ये पाँच है और ये जुफ्त है तो इन्हें जैसा है वैसे ही रख दो आप। नहीं बच्चों मेरी बात सुनो, ये वाला जो अपन उसूल लिखे ना, ये उसूल तभी अप्लाई होता जब आखिरी में सिर्फ पाँच हो, आखिरी में सिर्फ पाँच हो, पाँच के बाद कोई ना हो। आप पाँच को राउंड ऑफ करना चाह रहे, राउंड ऑफ कर लो, मगर पाँच के बाद कोई और नहीं रहना, तब ये रूल लगाओ तो सही है। मगर अगर पाँच के बाद कोई भी बंदा है, चाहे वो एक रहने दो, दो रहने दो, एक से लेकर नौ तक तो कुछ भी रहने दो, तो आपको क्या करना है बोल तो इसके अंदर खुद ब खुद एक जमा कर देना है। इसको राउंड ऑफ तो कर रहे हैं आप, आप पाँच को राउंड ऑफ करें तो खुद ब खुद दो भी राउंड ऑफ हो जाता, वो दोनों तो ज़ीरो हो गए, आपको चाहिए भी नहीं था, आपको तो दो हिंदसे चाहिए थे। तो इस हिंदसे में एक जमा कर देना, और यहाँ पर भी क्या करना बच्चों, एक जमा कर देना। आपका कॉमन सेंस नहीं बोल रहा कि जवाब सही है बोल के, क्यों? दो हज़ार तीन सौ बावन किसके ज़्यादा करीब है, किसके ज़्यादा करीब है? तुम्हारे 2400 के ज़्यादा करीब है। और यहाँ पर का जवाब क्या आना चाहिए था तुम्हारे हिसाब से? दो चार डबल ज़ीरो आना चाहिए था। तो दो हज़ार चार सौ बावन किसके ज़्यादा करीब है, 2400 के ज़्यादा करीब है कि 2500 के? लाजिम बात है कि 2500 के ज़्यादा करीब है, है ना बच्चों? तो मुझे ये बस ये बात बोलना है मुझे कि जब भी आप आ, क्या करोगे बच्चों, राउंडिंग ऑफ फिगर करोगे, जैसे मिसाल के तौर पे और एक, एक नंबर ले लीजिए, एक तीन पाँच एक है, आपको बोले कि पाँच को राउंड ऑफ़ कर दो, पाँच के बाद वालों को सबको राउंड ऑफ़ कर दो। तो क्या पाँच अकेला है? नहीं, पाँच के बाद कोई और भी है। तो अगर कोई और है तो वो कौन है देखने की ज़रूरत ही नहीं है। डायरेक्टली आप क्या करो, पिछले हिस्से में एक जमा कर दो। एक हज़ार तीन सौ इक्यावन किसके ज़्यादा करीब है? एक हज़ार तीन सौ के कि एक हज़ार चार सौ के? एक हज़ार चार सौ के ज़्यादा करीब है। करीब तरीन या करीबी कदर लेना है हमको तो करीबी कदर के लिए हम ये उसूल बनाए इसमें बच्चों, ठीक है। तो ये पाँच उसूल थे और इन पाँच उसूलों के दम पे जो है हम लोग कुछ एक दो मैं आपको और राउंडिंग ऑफ़ फिगर के एग्जांपल बता देता हूँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ़ इस सबक के लिए बल्कि हर सबक जो हम लोग मैथमेटिक्स से डील करेंगे वो हर एक में ये यूज़ होते रहता, ठीक है। मिसाल के तौर पे एक नंबर है, कौन सा नंबर है? दो, पाँच, तीन, चार, तीन, दो, एक। खुद से भी एक मेरे को नहीं मिला, एक नंबर डाल दिया उसमें, ठीक है। तो पहले एक को हटाएँगे तो कितना आता है बच्चों? दो, पाँच, तीन, चार, तीन, एक पाँच से छोटा है तो यहाँ पर डायरेक्टली दो डाल दीजिए। दो जैसा है वैसे रहता। फिर दो को हटाइए तो दो, पाँच, तीन, चार, दो पाँच से छोटा है तो इन्हें जैसा है वैसे ही रहता बच्चों, है ना? और यहाँ पर भी ज़ीरो आता, यहाँ भी ज़ीरो आता। याद रखो राउंड ऑफ़ करने के बाद नंबर को हटा के ज़ीरो भी डालो, मैं भूल गया था, ठीक है, डालना चाहिए। तीन को हटाओ बच्चों तो तीन पाँच से छोटा है, पाँच से छोटा है मतलब चार जैसा है वैसे ही रहेगा, है ना? दो, पाँच, तीन, चार को हटाना है अपने को तो चार पाँच से छोटा है तो ये तीन जैसा है वैसे ही रहेगा, यानी कि चार ज़ीरो के चार ज़ीरो। तीन को हटाना है, तीन पाँच से छोटा है तो ये वाला नंबर जैसा है वैसे ही रहेगा, है ना बच्चों? ये पूरे ज़ीरो हो गए। पाँच पाँच ना पाँच से छोटा है, ना पाँच पाँच से बड़ा है, पाँच तो पाँच है। क्या बात बोला मैं, ठीक है? तो पाँच को अगर हटाना है तो अपने को देखना है कि ये ये चीज़ ताक है कि जुफ्त है। अरे सर आप तो बोले थे एक बढ़ा दो, अरे नहीं नहीं बाजू कोई और है क्या? नहीं है, ज़ीरो है ना बच्चों। तो देखना है यहाँ पर ताक है जुफ्त है, तो यहाँ पर दो क्या है बेटा, एक जुफ्त नंबर है, तो इसमें क्या करना अपन लोग, इन्हें जैसा है वैसे ही रख देना, यानी कि अपन इसको क्या रख दिए, दो हज़ार दो लाख क्या है ये, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार लाख दस लाख करोड़, यानी कि दो करोड़ है बोला ऐसा, है ना बच्चों, दो करोड़ है ये, ठीक है। तो ये दो करोड़ पाँच सौ जो भी है ये दो करोड़ के ज़्यादा करीब है बोला ऐसा। होपफुली आपको समझ में आया होगा। एक आखिरी एग्जाम्पल बच्चों, क्योंकि शायद आप कंफ्यूज होंगे राउंडिंग ऑफ फिगर में, तो एक आखिरी एग्जाम्पल यहाँ पर रख रहा हूँ मैं, ठीक है। तो अपने को राउंड ऑफ करना है लास्ट एक ही डिजिट तक, एक ही हिस्सा चाहिए, सबको निकालना है अपने को, ठीक है। तो पहले अपन नौ को हटाएंगे बच्चों, तो नौ, नौ पाँच से बड़ा है, पाँच से बड़ा है तो इसके अंदर क्या करना पड़ेगा, एक जमा करना पड़ेगा, यानी कि ये आने वाला है एक दो तीन अशारिया चार पाँच छः सात, एक बढ़ाना पड़ेगा इसके अंदर, यानी कि नौ हो जाता, और ये नौ को तो अपन राउंड ऑफ कर दिए, ठीक है। तो एक दो तीन अशारिया चार पाँच छः सात, चार पाँच छः हो गया बच्चों तो अपन नौ को हटा रहे तो नौ पाँच से बड़ा है, यानी कि इसमें हमको एक मिला देना पड़ता तो यहाँ पर क्या आता बच्चों, आठ आ जाता, और ये दो ज़ीरो और ये एक नौ का भी ज़ीरो आ गया। जब अपन आठ को हटाएँगे बच्चों तो आठ पाँच से बड़ा है, यानी कि यहाँ पर आता एक दो तीन अशारिया चार पाँच, एक जमा करना पड़ेगा तो यहाँ पर आता सात ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, बराबर। और जब अपन सात को हटाएँगे बच्चों तो कितना आएगा, एक दो अशारिया चार, ये सात को हटाए तो इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, एक ऐड करना पड़ेगा, तो ये हो जाता ज़ीरो और ये भी हो जाता बच्चों zero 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 zero, बराबर बराबर। जब आप छः को हटाओगे तो इसमें एक जमा करना पड़ेगा बच्चों, एक दो तीन अशारिया पाँच, फिर यहाँ पर आएगा एक zero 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 zero, बराबर, बिल्कुल बराबर। पाँच को हटाना है तो पाँच के बाद कोई हिंसा है क्या? कोई नहीं है, तो इसका मतलब ताख और जुफ्त को देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर इन्हें ताख है कि जुफ्त है? इन्हें ताख है, ताख है तो क्या करना पड़ेगा, एक मिला देना पड़ेगा, यानी कि ये आने वाला है एक दो चार अशारिया zero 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 zero, ठीक है बच्चों। चार पाँच से छोटा है, यानी कि दो जैसा है वैसे ही रहेगा, तो ये हो जाएगा बच्चों एक दो ज़ीरो अशारिया zero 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 zero, है ना बच्चों। जब ये दो को हटाओगे तो दो पाँच से छोटा, यानी कि जैसा है वैसे ही रहेगा, तो ये हो जाएगा एक ज़ीरो ज़ीरो, सॉरी क्या आएगा बच्चों, एक ज़ीरो ज़ीरो अशारिया एक दो तीन चार पाँच छः सात ज़ीरो है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात ज़ीरो से, समझ में बच्चों। तो इसी को बोलते हैं बच्चों rounding off figure. अगर आपको कुछ मुश्किल हो रही है इसमें समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करिए आपका कोई भी नंबर, इंशाल्लाह उसको हम राउंड ऑफ करके बताएंगे। डाउट है तो प्लीज़ कमेंट में पूछिए।